History in short में आपका स्वागत है। प्रश्न है, कर्नाटक एवं हैदराबाद में गद्दी के संघर्ष के दौरान हैदराबाद के निज़ामुल-मुल्क आसफ जहां की मृत्यु के बाद गद्दी पर कौन बैठा? भारतीय शासकों का आपसी झगड़े के चलते इनके हाथ से उनकी जमीनें धीरे धीरे जाने लगीं और जब तक वे इसका एहसास कर पाते तब तक सब कुछ जा चुका था। ऐसे ही किसी आपसी झगड़े की फिराक में फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले था और जल्द ही उन्हें ये अवसर प्राप्त हुआ कर्नाटक और हैदराबाद गद्दी के संघर्ष के रूप में, क्योंकि 1784 में कर्नाटक में चांदा साहब ने नवाब के खिलाफ षड्यंत्र शुरू कर दिया था, तो दूसरी तरफ हैदराबाद में निज़ामुल-मुल्क की मृत्यु के बाद उसके छोटे बेटे नासिर जंग और पोते मुजफ्फर जंग के बीच गद्दी को लेकर के संघर्ष हो गया। इसका लाभ लेकर डुप्ले ने चांदा साहब और मुजफ्फर जंग से गुप्त समझौते किए तथा इन्हीं परिस्थितियों के बीच 1749 में अंबूर का युद्ध हुआ, जिसमें तीनों सहयोगी सफल रहे और शेष कर्नाटक पर चांदा साहब का अधिकार हो गया। नासिर जंग इस युद्ध में मारा गया और मुजफ्फर जंग को दक्कन का सूबेदार बना दिया गया।